वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon inhindi में। तो आज की वीडियो में हम DV 498A और 125 सीआरपीसी की बात करेंगे, या फिर पत्नी कोई भी झूठा केस अपने पति के ऊपर करती है तो उसमें पति क्या करे इसके बारे में बात करेंगे। अगर आपके ऊपर मामला दर्ज हो गया और आपको मेंटेनेंस का नोटिस भी मिल गया, अब आप वो सारे काम करते हैं जो आपको नहीं करने चाहिए। जैसे कि आप पुलिस में एप्लीकेशन देते हैं, आप बड़े अधिकारियों को भी एप्लीकेशन दे देते हैं। आप में से अधिकतर लोगों को ये अनुभव होगा कि इससे होता कुछ भी नहीं, इसमें रिलीफ भी नहीं मिलता। जब आपके ऊपर एफआईआर दर्ज हो जाती है और आप सारे सबूत पुलिस को दे देते हैं, फिर भी पुलिस एफआईआर दर्ज करती है। पति ये सोचता है कि कुछ समय के बाद सब ठीक हो जाएगा, लेकिन कुछ भी ठीक नहीं होता। और जब पत्नी पक्ष को पैसा मिलना शुरू हो जाता है तब चीज़ें कंट्रोल से बाहर होने लगती हैं, तब सेटलमेंट नहीं होगी, फिर तो कैलकुलेशन होगी और कैलकुलेशन करके जो चीज़ें सामने आएंगी उनका इंटू फोर करके वो आपके सामने चीज़ों को रखेगी, लो अब कर लो सेटलमेंट। जब पत्नी 125 सीआरपीसी का केस करती है तो पति भी अपनी तरफ से स्टेप ले। जब आपको लगता है कि पत्नी ने एफआईआर दर्ज करवाई या कोई और केस फाइल किया, तो जैसे ही एफआईआर की कॉपी आपके हाथ लगती है तो आप भी केस फाइल करें, क्योंकि झूठी एफआईआर में काफ़ी मिस्टेक्स होती हैं और उसी मिस्टेक्स को हथियार बनाकर पति भी केस जीत सकता है। जब पति केस करता है तो पत्नी को भी बेल करवानी पड़ती है, तो पत्नी को भी डर रहेगा और वो झूठे केस दोबारा आपके खिलाफ नहीं करेगी। अगर आपके साथ कोई गलत करता है तो आप भी उसके खिलाफ काउंटर केस कर सकते हैं, जिसे कोई भी गलत करने से पहले सोचेगा, और आप अपने लीगल राइट्स का प्रयोग करके पत्नी को झूठे केस करने के लिए बाउंड कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।